नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे चमत्कारी पौधे के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप इसके सिर्फ एक पत्ते को हर रोज चबाकर खा लेंगे तो दोस्तों आपके वात, पित्त और कफ से जुड़े दोष दूर हो जाएंगे। और दोस्तों, जब आपके शरीर में वात से जुड़ा, पित्त से जुड़ा और कफ से जुड़ा कोई भी दोष नहीं होगा तो दोस्तों आपके शरीर में कोई भी बीमारी नहीं होगी, ना कभी कोई बीमारी आपको लगेगी। क्योंकि हमारे शरीर में किसी भी बीमारी के जन्म का कारण वात, पित्त और कफ का इम्बैलेंस होना ही होता है। और दोस्तों, इसके सेवन से आप डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोगों, दिल की बीमारियों, इनसे भी हमेशा हमेशा के लिए बचे रहेंगे। यानी आप 100 सालों तक बिल्कुल निरोगी जीवन जियोगे और हर तरह की बीमारी से बचे रहोगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस पौधे की बात कर रहे हैं वह पौधा है दोस्तों गिलोय का। दोस्तों, गिलोय में ग्लूकोसाइड पाए जाते हैं जो आपके शरीर के लिए एक वरदान की तरह काम करते हैं। इसके अलावा गिलोय में copper, iron, phosphorus, zinc, calcium और मैग्नीज भी प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार गिलोय की पत्तियां, जड़ और तना यानी तीनों ही भाग आपकी सेहत के लिए बहुत अधिक गुणकारी हैं। लेकिन बीमारियों के इलाज में सबसे ज्यादा उपयोग गिलोय के तने यानी ठंठल का ही होता है। गिलोय में दोस्तों बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, साथ ही इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और कैंसर रोधी गुण भी होते हैं। इन्हीं गुणों की वजह से यह बुखार, पीलिया, गठिया, डायबिटीज, कब्ज, acidity, अपच, मूत्र संबंधी रोगों, दिल की बीमारियों में और कोलेस्ट्रॉल से जुड़ी बीमारियों में बहुत अधिक कारगर औषधि की तरह काम करता है। बहुत कम औषधियां आयुर्वेद में ऐसी हैं जो वात, पित्त और कफ तीनों को ही कंट्रोल करने का काम करती हैं और दोस्तों गिलोय उनमें से एक है। गिलोय का मुख्य प्रभाव टॉक्सिन्स पर पड़ता है, यानी ये आपके शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकाल देता है और यह हानिकारक टॉक्सिन से जुड़े रोगों को भी ठीक करने में बहुत अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यदि आपको गिलोय की पहचान करनी हो तो इसकी पत्तियों का आकार पान के पत्तों के जैसा होता है, इनका रंग गाढ़ा होता है और दोस्तों आपने इसके पत्ते को चबाकर खाना है और बस बीमारियों से छुटकारा पाना है। अब जानते हैं दोस्तों कि आपने गिलोय का सेवन करना कैसे है। दोस्तों, हमें ये तो पता चल गया तो हमारे शरीर के कोलेस्ट्रॉल को सही करेगा, हमें heart blockage और heart attack जैसी बीमारियों से बचाएगा, दिल की बीमारियों का इलाज करेगा, डायबिटीज को कंट्रोल करेगा, पाचन को मजबूत करेगा, पेट के रोगों, कब्ज, गैस और acidity का इलाज करेगा, मोटापे को सही करेगा, 100 सालों तक आपको निरोगी रखेगा, वात पित्त और कफ को सही करेगा। लेकिन अब बात आती है कि आपने इसका सेवन करना कैसे है, यानी क्या-क्या इसके तरीके हैं। दोस्तों पहला तो जैसे मैंने आपको बताया कि आप इसके एक पत्ते को चबाकर खा सकते हैं। आपने उसका सेवन सुबह खाली पेट, आप जिस टाइम मर्जी सुबह खाली पेट इसके एक पत्ते को चबाकर खा जाएं, ऊपर से हल्का गुनगुना पानी पी जाएं। और ये काम आपने करना है सैर वगैरह करने के बाद। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका हो गया पानी में उबाल कर पीना। दोस्तों उसका असर इससे भी अधिक आएगा। आपने क्या करना है, उसके लिए तीन से चार पत्ते लेने हैं, या तो आप पत्ते ले सकते हैं या इसकी ठंठल ले सकते हैं। आप ठंठल का प्रयोग करेंगे तब आपको अधिक फायदा मिलेगा। आपने इसकी तीन से चार ठंठल लेकर एक गिलास पानी में उनको उबालना है और उस पानी में उबालकर उस जब वो पानी एक कप रह जाए तब आपने उसका सेवन सुबह खाली पेट करना है, वो भी आपने सैर वगैरह करने के बाद करना है। उस तरीके से यदि आप इसका सेवन करेंगे तब आपको अधिक फायदे मिलेंगे और दोस्तों आप बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। बुखार वगैरह तो आपके आसपास भी नहीं आएगा। दोस्तों आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी। चाहे आपको खांसी, जुकाम या खांसी की समस्या कितनी भी पुरानी हो और आपके छाती में जितना भी पुराना बलगम जमा हो वो भी बाहर निकल जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस giloy के काढ़े का सेवन शुरू कर दीजिए। giloy के पत्ते को चबाकर खा लीजिए, आपके शरीर के खून को साफ कर दीजिए। खून को पतला करने का काम भी ये करेगा, आपके शरीर को खून को साफ करेगा, आपके चेहरे पर नया ग्लो लाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही giloy का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।